है अज़ाइब आप अज़ाइब आप अज़ाइब आप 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 हैलो फ्रेंड्स मेराम विक्रम है और मैं इस वीडियो में आपको strings के नाम और open string exercise बताने वादा strings को हमेशा नीचे से count करते हैं 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 total 6 strings होती है इनके नाम होते हैं first string का नाम होता है E and second string का नाम है B 3rd string का नाम है G 4th का नाम है D 5th का नाम है A and last E 6 strings के नदर 2 strings है E first वाली and last वाली 1st string जो है वो high note है and last lower note है इसको हम treble strings भी बोलते हैं और last base string जो हमारी नीचे वाली 3 strings होती है first, second, third ये ती note इनको बोलते हैं treble strings या sharp strings and जो हमारी top strings होती है 6th, 5th and 4th ये होती है हमारी base strings strings के नाम याद करने के लिए मैं आपको एक formula बता देता हूं every beautiful girl deserves an eye e, b, g, d, a, e every beautiful girl deserves an eye ये इसका formula है जिससे आपको अगर आप भूल भी जाते हैं तो इस formula को याद कर लें तो आपको इसली याद आ जाएगा कि किस string का नाम क्या है जो strings के नाम है e, b, g, d, a, e ये जो e, b, g, d, a, e ये होते हैं sur हमारे English में इनको notes बोलते हैं Hindi में sur बोलते हैं तो ये हमारे total notes होते है 12 उन notes के अंदर से जो natural notes है उनको उठाया गया है और in strings के नाम रखते हैं ये प्यानों से tune होता है अब आते हम open string exercise पे मैं आपको total 5 exercise बताऊंगा तो first exercise जो है वो है 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 आपको down stroke ले करना है हर strings पर और start करना है 6 से 6 then 5 4 3 2 1 gap आपका बिल्कुल same रहना चाहिए आप चाहे speed में करें चाहे slow starting में आपको slow-slow करना है बिल्कुल तो आपको 6 और 5 के बीच में अगर 1 second का gap है वही 5 4 4 के बीच में भी 1 second का ही gap रहना चाहिए मादलब same gap रहना चाहिए 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 और 1 और 6 के बीच में भी same gap इसको continue play करते रहना है 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 तो 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 ठीक है 1 और 6 के बीच में भी सेम गया पनाना चाहिए ऐसा नहीं करना है मैं एक बार आपको प्ले करके दिखाते हूं 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 ऐसे नहीं प्ले करना है 1 के बाद जब 6 पर आओगे तब भी सेम गया पना चाहिए 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 तो आपको कॉंट्यू प्ले करते हैं ना इसको सिक से 1 फिर 6 से 1 तो कि वन तक जाना है 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1 6 आपको धीरी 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 प्याच्वली स्पीड बढ़ाने है आपको इसकी ठीक है देन हम आते हैं 2 2 एकिए रहे डाव राव रinson प्रेंडाव सांटमे के चमाइब जांटम डाव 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 डाव-डाव डाव पाल == 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 आपको down, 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 up, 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 up स्टार्ट करना है 6 से then 1 पे जाके 1 को again प्ले करना है लेकिन अप श्रोप प्ले करना है उपर आते वे यह हमारी second exercise इस पाते हम third exercise पे third exercise के अंदर आपको क्या करना है 6 strings को दो बार प्ले करना है मैं अब सभी strings को दो बार प्ले करना है डाउन अप, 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 तू ट्री फौर फाइव शिक्स ऐसे आपको कोंट्रीट बेखरते रहना है धी-धीद बढ़ानीया आपको उसके बाद आते हम फ़ोर्थ एक्सेसाइज पर फॉर्थ एक्सेस को आपको सिक्स स्टिंग्स को फॉर टाइम प्ले करना है वह varias को फॉर टाइम ऐसे 2 3 4 5 6 आपको एक बाद प्ले करके दिखाते हैं तो इसके बाद आते हैं लास्ट फिफ्ट आपको करना है सिक्स को डाउन फिफ्ट को अप देन फोर्थ डाउन थार्ड अप सेकंड डाउन फिर्स्ट अप अप उपर आते हैं फिर्स्ट को डाउन सेकंड अप थर्ड डाउन फोर अप फिफ्ट डाउन एंड शिक्स अप आपको अल्टरनेट प्ले कर करना है 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 ठीक है यह हमारी 5 एक्सराइज है